हेलो स्टुडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं बटा, एक्सरसाइज 5.3 का क्योस्चन नंबर 14 देख लिते हैं हमारा क्या है, स्टेटमेंट रीड करेंगे एक बार Find the sum of the odd numbers between 0 and 50 क्या करना है, 0 and 50 के बीच में जो भी odd numbers हैं, उनका sum find out करना है हमने तो सबसे पहले क्या करेंगे, हम odd numbers देख लेंगे, हमारे क्या क्या है, 0 के बाद, 0 to 50 0 के बाद जो पहला odd number आता है, वो क्या आता है, 1, फिर 3, फिर 5, फिर इस तरीके से और 50 से पहले जो odd number होगा, वो क्या होगा बटा, 49, तो ये हमारी जो बनगी, series बनगी इनका क्या करना है, हमने sum find out करना है, तो इसके लिए क्या करना है, सबसे पहले हमें, first term देखेंगे, इसमें, series में क्या है, A is equal to क्या होगी, 1 D is equal to क्या होगा, common difference, second term minus first term, 3 minus 1 is equal to क्या होगी, 2 ये आगे, मारे पास first term आगी, और common difference आगया, अब बेटा, sum निकालने से formula कौन सा लगाएंगे, A is equal to A plus N minus 1 into D, A N क्या है, हमारा last term 49 है, put कर देंगे values, 49 is equal to A की जंग है, 1 plus N minus 1 into D की value 2, 1 को left hand side ले क्या हैंगे, तो क्या है गया, 49 minus 1 is equal to N minus 1 into 2, 48, 2 या multiply में तो divide by 2 is equal to N minus 1, तो divide क्या तो क्या आगया, 24, तो 24 is equal to N minus 1 और N is equal to क्या आगया, 25, minus 1 left hand side जाएगा तो 24 और 1, 25, तो 1 से लेके 49 तक जो हमारी old number of terms हैं, वो कितनी हैं, 25 हैं, अब क्या करना है हमने, sum निकालना है, sum का formula क्या होता है, SN is equal to N by 2 into A plus AN भी होता है, N by 2 into 2A plus N minus 1 into D, वो भी होता है, हम यह formula क्यों use करेंगे, क्योंकि यहां पर first term भी given है, वो last term भी given है, तो यह formula use कर लेंगे, तो S 25 is equal to 25 by 2 into first term क्या है वेटा, 1 plus last term क्या है, हमारी 49, तो क्या आगया है यहां पर, 25 by 2 into 49 और 1 कितना हो गया हमारा, 50, तो यहां पर क्या होगा, 2 से डिवाइड करेंगे, 225, तो S 25 जो आगया हमारा, वो क्या आगया विटा, 25 multiply 25, कितना आगया, 625, तो यहां पर क्या लिख देंगे, sum of odd number between 0 and 50 is 625, 25, this is the answer, अब आपके exams में क्या होता है, यहां पर तो मैंने odd numbers का पूछ लिया, कई बार इसको revert करके देता है, find the sum of even number, between, कोई भी दे दे, 5 to 25 कह दे, या फिर 0 to 50 भी कह दे, तो इस तरिके का question आपने एक बार solve करके देखना है, और उसका answer find out करना है, कि आपका answer क्या आता है, I hope यह question आपको अच्छे से clear होगा, कहीं पर कोई doubt हो तो मुझे comment कीजिए, otherwise इस channel को subscribe कीजिए, अपने friends के साथ share कीजिए, और अच्छा सो कोई best comment कीजिए, thank you students